So hello everyone, TechEd की नई वीडियो में स्वागत है और आज हमारा सिक्सटीन्थ वीडियो है ये 900 रेटिंग का। तो इससे पहले तो मैं बता दूं, जैसे रिस्टोर द वेदर और कंपैरिजन स्ट्रिंग ऐसे करके हमने ये फाइव Problems ना इलेवेंथ वीडियो में डिस्कस कर लिया थे। देखो रिस्टोर द वेदर, तो हुआ क्या था कि तुम्हें पता है मैं हर, हर वीडियो में फाइव फाइव Problems बताता हूँ, तो अकॉर्डिंगली टेंथ वीडियो तक तुम्हें फिफ्टी Problems पता हो जानी चाहिए थी, है ना। और रिस्टोर द वेदर जो है वो फिफ्टी सिक्स प्रॉब्लम है, इसका मतलब फिफ्टी वन, फिफ्टी टू ये सब कहाँ है। तो ये चीज़ मिसिंग थी। मैंने चेकआउट करा तो देखा कि टोटल ट्वेंटी वीडियोस हो नहीं पा रही हैं, इवन दो मैंने हंड्रेड Problems कर ली हैं। तो जब पता लगा कि हमने ये सब डिस्कस नहीं किया है, तो आज हम देखने वाले हैं promo is the fifty fifth, then yet another Tetris problem, then Vasilije in Cacak, then decoding and oath of the Night's Watch. Clear? तो आज ये फाइव Problems डिस्कस करेंगे जो कि पहले नहीं हो पाए थे, और जो भी कंफ्यूज है एक बार, अ, पिन कर देना उस वीडियोस में कि हमने फिफ्टी वन से शुरू यहाँ पे किया है। क्लियर? मैं भी कर दूंगा। तो शुरू करते हैं इन Problems को। और अगेन मैं बोलूँगा कि अगर किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को देखना है तो डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प है, उसमें जाके देख लेते हैं, वरना मैं यहाँ समझा ही दूंगा। और एक, अ, मान के चलेंगे तुमने थोड़ा बहुत प्रॉब्लम पढ़ रखा है, ठीक है, नहीं भी पढ़ा है तो मैं बहुत इजीली समझा देता हूँ। Oath of the Night's Watch, कहानी इसमें बहुत कुछ है और करना क्या है ये सीधा बात करते हैं पॉइंट पे। तो देखो हमारे पास नंबर को सपोर्ट करना है, एक नंबर को सपोर्ट करना है, लेट से ए आई। तो हम इसको सपोर्ट तभी करेंगे जब इससे कोई छोटा नंबर प्रेजेंट होगा ऑलरेडी, और स्ट्रिक्टली ग्रेटर नंबर या strictly smaller number already present होगा। यानी हम मिडिल क्लास आदमी को सपोर्ट करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, तुम्हारे पास दो बंदे हैं, एक है वन, दूसरा है फाइव। तो वन तो है सबसे गरीब आदमी, स्मॉलेस्ट, फाइव जो है सबसे अमीर आदमी। कोई मिडिल क्लास मिला क्या? नहीं मिला। तो हम किसी को सपोर्ट नहीं करेंगे, तो इसका आंसर जीरो आएगा। क्लियर? क्वेश्चन यही कह रहा है कि वन और फाइव है तो इसका आंसर जीरो आएगा क्योंकि कोई मिडिल क्लास का आदमी नहीं है। यहाँ देखो वन टू फाइव में से इन तीन लोगों में से कौन मिडिल क्लास है? टू। तो सिर्फ हम एक आदमी को सपोर्ट कर पाएंगे। क्लियर? तो इस तरह की प्रॉब्लम है सिंपल, और हमें करना क्या है ये भी तुम्हें पता चल गया। तो यहाँ पे देखो कि स्मॉलेस्ट वन है और लार्जेस्ट फाइव है, तो two is the middle one. और भी लोग होते तो हम सपोर्ट करते हैं उन्हें। ठीक है। तो क्वेश्चन में कुछ ऐसा नहीं बोला है, कुछ रिपीटिशन नहीं होगी, ये सब हमें खुद से केस ढूंढना है। तो मैंने एक एग्जाम्पल खुद बनाया तुम्हारे लिए, जिससे कि तुम्हें समझ में आए कि क्वेश्चन कितना गंभीर है और कहाँ कहाँ जा सकता है। तो देखो यहाँ पे two one one two five two five four one five two, ये सब, ये टोटल इलेवन लोग हैं। और यहाँ पे तुम देख पा रहे होगे कि मैक्सिमम फाइव है, है ना। सेम क्वेश्चन है, मैंने ये वन टू फाइव को ही पकड़ा, बीच में कभी फोर डाल दिया और टू डालते गया। तो देखो मल्टीपल फाइव हो सकते हैं, मल्टीपल नंबर्स हो सकते हैं, ठीक है, मल्टीपल स्मॉलर मल्टीपल ग्रेटर। तो तुम्हें एक चीज़ समझ में आती है कि यहाँ पे मैक्सिमम जो है वो फाइव है, और मिनिमम जो है वो वन है, वन से छोटा कोई नहीं, फाइव से बड़ा कोई नहीं। क्लियर? तो काउंटिंग देख लेते हैं, फाइव कितनी बार अकर हो रहा है, तो थ्री टाइम्स अकर हो रहा है। मिनिमम जो वन है वो वन कितनी बार आ रहा है, थ्री टाइम्स आ रहा है। तो हमें सपोर्ट किन को करना है, इन दोनों के अलावा सबको करना है। क्लियर? तो इन दोनों के अलावा कैसे पता चलेगा, यानी टोटल इलेवन लोग हैं, उसमें से मैक्सिमम काउंट माइन को माइनस कर देंगे और साथ में मिनिमम काउंट को भी माइनस कर देंगे, यानी इन दोनों के अलावा हमें पाँच लोग ही सपोर्ट करने हैं। एग्जैक्टली देखो two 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 four two, बचे हुए लोग यही है ना जिनको सपोर्ट करना है, तो total five people are there. तो हमने यही करा एग्जैक्टली कोड में। कोड में क्या करा कि एरे ले लिया और मैक्सिमम को एक बहुत मिनिमम, बहुत कम वैल्यू दे दी, जिससे कि कुछ भी हो ना, जैसे वन आ गया है ना, तो वन भी मैक्सिमम हो जाए। कहने का मतलब है कि ऐसा कोई वैल्यू इफेक्ट ना करे। ये चीज़ मैं तुम्हें एट हंड्रेड रेटिंग में भी काफ़ी बार दिखा चुका हूँ कि हम हमेशा क्या करते हैं कि बेटर नंबर चाहिए होता है हमें, जैसे मिनिमम चाहिए हो तो हम कोई मैक्सिमम वैल्यू ले लेंगे। अगर तुम मैक्सिमम बहुत ज़्यादा वैल्यू ले लोगे तो दस हज़ार भी मिनिमम रहेगा उसके लिए, तो हमारे आंसर में इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो हम हमेशा जैसे प्लस इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी लेते हैं ना, वैसा ही कुछ हमने करा है, उल्टा करके ध्यान रखना, ऐसे नहीं कि मैक्सिमम को ही तुम मैक्सिमम वैल्यू ले लो तब तो दिक्कत है ना। हमें तो मैक्सिमम चाहिए अकॉर्डिंग टू यहाँ पे जो रिजल्ट आ रहे हैं। तो हमने क्या करा, एक एक करके एरे में डालते गए और साथ ही साथ चेक करते गए कि भाई तू मैक्सिमम है, मैक्सिमम होगा तो मैक्स में आ जाएगा, मिनिमम होगा तो मिन में आ जाएगा। क्लियर? ये लूप खत्म होने के बाद हमारे एरे के अंदर सारी वैल्यू आ गई और मैक्सिमम और मिनिमम भी हमें पता चल गया। पता तो चल गया कि फाइव और वन, फाइव मैक्सिमम है और वन मिनिमम है, ये तो हमें समझ में आ गया, मगर कितने बार है एरे में ये चेक करते हैं। तो काउंट करेंगे मैक्सिमम और मिनिमम। तो हमने क्या करा, एक फॉर का लूप बनाया, अगर एरे का कोई भी एलिमेंट मैक्सिमम आ रहा है तो हम काउंट कर लेंगे। तो हमें पता चला कि पाँच जो है वो थ्री टाइम्स, यही था ना। जस्ट एक एग्जाम्पल लिया करो, उससे समझा करो कोड को, ठीक है। तो फाइव के काउंट थ्री आ गया, वन का काउंट थ्री आ गया। क्वेश्चन चेंज होता रहता है, मतलब लॉजिक मैं तुम्हें समझा रहा हूँ कि काउंट मिनिमम कर दिया। अब है पहला सवाल, अगर ऐसा हुआ तो कि जो मिनिमम था वही मैक्सिमम निकला, तब कितनी अ, ऐसी बात हो जाएगी कि भाई अ, तुम्हारे पास एक एरे पड़ा है जिसके अंदर फाइव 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 बहुत सारे फाइव फाइव है ना, तो तुम किसी को सपोर्ट नहीं कर पाओगे ना। देखो अगर कोई भी नंबर डिफरेंट होता तो यहाँ पे जरूर रिफ्लेक्ट होता, तो इक्वल तो नहीं आते। अगर मिनिमम और मैक्सिमम एक ही नंबर है, इसका मतलब सारे नंबर सेम है और किसी को हम सपोर्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमें मिडिल क्लास आदमी चाहिए, ठीक है। तो सी आउट कर दिया हमने ज़ीरो। या दूसरा केस है सी आउट करने का, जो मैंने अभी तुम्हें एक्सप्लेन करा कि टोटल में से मैक्सिमम और मिनिमम काउंट को हटा देंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मिनिमम ये नंबर नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि वन, वन भी तो थ्री बार आया, फाइव भी थ्री बार आया, तब ज़ीरो क्यों बोल रहे हो, ऐसा नहीं है भाई। ये मैक्सिमम और मिनिमम नंबर है कि फाइव अगर है तो पूरे एरे में फाइव है, यानी कोई मिनिमम और मैक्सिमम मिल ही नहीं रहा है। तो होप क्लियर हुआ होगा ये। अच्छा क्वेश्चन था और क्योंकि टेस्ट केस बहुत कम दे रखे थे तो हमें थोड़ा फाइंड आउट करने में टाइम लग सकता था। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट है Decoding. Decoding अच्छा क्वेश्चन अगेन कि यहाँ पे क्या है, मैं तुम्हें अपने इस, इसके अकॉर्डिंग समझा देता हूँ। हाँ तो देखो कॉन्टेस्ट, कॉन्टेस्ट जो है उसके बीच में टी आता है तो इसको हम मीडियन बोलेंगे, ठीक है। लेट से इन्फो है, इन्फो चार वर्ड का है तो चार अल्फ़ाबेट्स का है, तो जो बीच में दो हैं उसमें से लेफ्ट वाले को ही हम मीडियन बोलेंगे। क्लियर, ये क्वेश्चन साफ साफ कहता है। और अगर हमारे पास एक ही अल्फ़ाबेट है तो उसी को मीडियन बोलेंगे। क्लियर। तो अगर हमें मीडियन का यूज़ करके एक नया वर्ड बनाना है, लेट से V O L G A लिखा है, V O L G A में वी ओ और एल जी ए जो है पीछे है और बीचों बीच जो है वो एल है, तो हमने first, first of all L को मीडियन को निकाला, फिर वी ओ जी ए में ओ को निकाला क्योंकि लेफ्ट साइड मीडियन तो यही है, तो एल ओ, फिर वी जी ए में जी जो है बीचों बीच है तो जी को निकाला एल ओ जी, फिर वी और ए में वी आएगा, क्लियर, तो वी को निकाला और लास्ट में ए है उसको निकाला, तो L O G V A. तो ये जो डब्बा बना है ये हमारा क्या हो गया, ये एनकोडेड हो गया, समझ रहे हो, ये वर्ड था एक्चुअल वर्ड, इसको हमने इनकोड करके ये बनाया, क्लियर। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन ध्यान से समझना, क्वेश्चन कह रहा है कि हमें इनकोडेड को डिकोड करना है, मतलब हमें L O G V A question में दे रखा होगा। देखो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी, कॉन्टेस्ट के बीच में टी आता है, है ना, मीडियन क्या क्या होते हैं, और हमने इसको इनकोड कर दिया है इस तरह से। तो क्वेश्चन में तुम्हें एल ओ जी वी ये जो मैंने डब्बा बनाया था ना, ये डब्बा दे रखा होगा और तुम्हें इसको उल्टा करके ये बनाने की कोशिश करनी है। तो हम इस केस में क्या बनाना है, एक्चुअल वर्ड बनाने की कोशिश करना है, तभी तो Decoding है क्वेश्चन का नाम, डिकोड करना है, इनकोड नहीं करना, ठीक है, समझ में आई बात। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, एक ऑब्जर्वेशन लेंगे। ऑब्जर्वेशन क्या है कि L O G V A, first of all ये फाइव लेटर का वर्ड है, इसका मतलब फाइव लेटर के वर्ड का कुछ अलग पैटर्न होगा, यानी एन की वैल्यू ऑड है, है ना, फाइव मतलब एन की वैल्यू फाइव मतलब जीरो से लेके फोर, तो एन की वैल्यू ऑड है, तो L O G V A में को हमें बनाना है V O L G A. तो हमने पैटर्न फाइंड आउट करने की कोशिश की, तो हमें एक चीज़ नज़र आई कि अगर तुम इनकोडेड में देखोगे L O G V A, इसमें ऑड नंबर, ऑड नंबर पे जो प्रेजेंट है, देखो ऑड प्लेसेस पे जो प्रेजेंट है वो देखो ओ और वी है, यानी फर्स्ट पे ओ है और थर्ड पे वी है, ठीक है, तो ओ और वी ऑड नंबर पे प्लेस है, वो डिकोड होने के बाद उल्टे हो जा रहे हैं, देखो ओ वी जो है वी ओ हो जा रहा है, समझ में आई बात। इसका मतलब ऑड प्लेसेस वाले उल्टे हो रहे हैं।
और इवन प्लेसेस क्या है, इवन प्लेसेस है हमारे पास, जैसे जीरो पे एल हो गया, टू पे जी और फोर पे A. L G A, L G A, अरे वाह, एल जी ए भी आराम से आ रहा है और वो भी ऑड वालों के पीछे आ रहा है। वाह भाई, देख रहे हो पैटर्न कैसे पता चल रहा है। तो हमने एग्जैक्टली यही करा। कोड दिखाता हूँ तुम्हें कि फर्स्ट ऑफ ऑल स्ट्रिंग ले ली, एन हमें स्ट्रिंग की लेंथ दे रखी है, तो हमने first of all find out करा कि ये मैंने तरीका तुम्हें पहले भी बता रखा है, याद ना हो तो, इसलिए हम मल्टीपल क्वेश्चन करते हैं तो चीज़ें जो होती हैं ट्रिक्स याद रहती हैं। तो मैंने बता रखा है ये हम क्यों यूज़ करते हैं, जब हमें ऐसे करना हो कि जैसे N modulus two equal equal to one, यानी अगर वो ऑड नंबर है, हम ऐसे भी लिख सकते थे, मगर ये फैंसी लगता है, देखने में लगता है हाँ भाई कि नॉलेज होगी, और साथ में यूज़ फ्रीक्वेंट करोगे तो ईजी रहेगा। देखो कोई भी नंबर होता है ना, उसके पहली बिट बताती है कि वो ऑड है या इवन है, और पहली बिट वन होती है तो तुम्हें पता ही है वो ऑड होता है, तो वन एंड वन वन होता है, यानी इफ़ के अंदर ट्रू कंडीशन, तो ये लूप चलेगा, ठीक है। यानी ऑड नंबर पे ऑड अगर लेंथ है हमारे, एक नम, एक वर्ड मिला है जो हमें, उसकी लेंथ अगर ऑड है तब ये चलेगा, क्लियर, नहीं तो एल्स में ये चलेगा इवन पे। तो अभी तो हमारे पास ऑड था क्योंकि एन की वैल्यू फाइव थी, फाइव को बाइनरी में कैसे लिखते हैं और फिर उसको वन से एंड करेंगे तो वन ही आएगा, है ना। तो देखो हमने क्या करा, उल्टा करा, क्योंकि मैंने तुम्हें बताया कि वो कैसे चेंज हो जा रहा था, है ना। यहाँ पे ओ वी की जगह वी ओ हो जा रहा था और वो पहले आ जा रहा था, तो हमने पीछे से शुरू करा क्योंकि पीछे का वी डाला फिर उसको ओ डाला, तो हम क्या कर रहे हैं, आउटपुट करते जा रहे हैं। तो हमने यही करा, उल्टा लूप चलाया और अगर ऑड पोजीशन है तो आउटपुट कर दो, क्लियर। फिर हमने क्या करा, सीधा लूप चलाया क्योंकि एल जी ए को भी तो लिखना है, तो सीधा लूप चलाने में क्या है, अगर इवन पोजीशन है तो आउटपुट कर दो, सिंपल। जैसा हमें पैटर्न फाइंड आउट, देखो एल एल जी ए आया, एल जी ए पीछे लगा दिया ऑड कर डालने के बाद, वो भी ऑड को उल्टे में डाला। अब यही चीज़ अगर हम इवन के केस में देखें तो वो भी वेरीफाई कर लेते हैं। लेट से हमारे पास इन्फो था, इन्फो में को हम अगर इनको देखो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो ये डिकोड कर रहे हैं ना वो हमारे इनकोडिंग है, तो कंफ्यूज इधर उधर मत होना, जस्ट एक जर्नल आइडिया है, तुम क्वेश्चन के थ्रू भी जा सकते हो, अगर ये समझ में आ रहा है तो इससे भी जा सकते हो। तो मैंने तुम्हें बस समझाने के लिए करा है कि देखो एन और एफ में से एन लेंगे क्योंकि लेफ्ट साइड में, फिर I F O में एफ एकदम सेंटर में तो एन के बाद एफ आएगा, फिर आई आएगा, फिर ओ आएगा, तो N N N F I O, N F N F I O है, इसमें जीरो वन टू थ्री, ठीक है, जीरो से लेके थ्री तक टोटल चार नंबर है, यानी इवन नंबर है। तो अब जरा फाइंड आउट करो कि तुम्हें इसको एन एफ आई ओ को इन्फो बनाना है तो क्या होगा। तो देखो ऑड प्लेस पे अगर ध्यान से देखा जाए तो एफ ओ जो है वो एफ ओ ही रहेगा, वो पीछे आएगा।
और इवन इवन प्लेस है ओ जीरो पे और टू पे, एन आई पे, तो एन आई तो I N हो रहा है, तो इसका मतलब तुम्हें समझ में आ गया, जो पहले हमने ऑड के लिए करा था उसको उल्टा करना है। तो क्या करना है, हमने पीछे से लूप चलाया और इवन प्लेसेस को आउटपुट कर दिया, उसके बाद आगे से लूप चलाया और ऑड प्लेसेस को आउट आउटपुट कर दिया एल्स के केस में। तो बस यही पैटर्न फाइंड आउट करना था, तो हम डिकोड कर लेते हैं। क्लियर। अगला आते हैं, ये नाम ही नहीं बोला जाता मेरे को, ठीक है, Vasilije जो भी नाम है इन क्या क्या है। तो ये प्रॉब्लम क्या है, क्या कहना चाहती है कि तुम्हारे पास एन के और एक्स है, ठीक है। एन क्या है कि एक से लेके एन तक तुम्हें नंबर पकड़, मैं तुम्हें अपने अपनी राइटिंग में दिखाता हूँ क्योंकि उससे इजी रहता है। हम्म, देखो दिख रहा है ना वो, हाँ, एन के और एक्स, तुम्हें एक से लेके एन तक नंबर चुनने, नंबर चुनने, वो कितने नंबर चुनने, के नंबर चुनने, समझ में आया? मतलब एक से लेके एन तक नंबर हैं, उनमें से कोई के नंबर उठा लेना जिनका सम जो हो वो एक्स हो। सिंपल क्वेश्चन। एग्जाम्पल देखें तो तुम्हें जैसे यहाँ पे एन की वैल्यू फाइव दे रखी है, तुम्हें एक से लेके पाँच के बीच में कुछ नंबर चुनने, कितने नंबर, तीन नंबर चुनने हैं भैया, तो के की वैल्यू थ्री है, तो choose three number whose sum is ten, जिनका सम टेन हो। तो हाँ पॉसिबल है two plus three plus five, ये टोटल तीन नंबर है, उनका सम टेन है, तो यस आंसर कर दो। अगर मिल पा रहे हैं तो यस, वरना नो। जैसे अगर ये नो वाला केस देखो, तुम्हें पाँच नंबर पाँच नंबर दे, एक से लेके पाँच तक नंबर दे रखे हैं, उसमें से तीन नंबर चुनने हैं जिनका सम तीन हो। ऐसा कैसे पॉसिबल है भाई? तुम ऐसे मत सोचना कि one plus one plus two कह दो या one plus one plus one कह दो, सॉरी टू नहीं कहना, one plus one plus one कह दो, ऐसा नहीं कर सकते, वरना ऐसा होता तो सभी केस में आंसर यस हो जाता। यानी एक नंबर को एक ही टाइम यूज़ करना है, ठीक है। तो थ्री नॉट पॉसिबल। क्वेश्चन समझ में आया तो कैसे करोगे, अप्रोच ढूंढो। तो अपनी अप्रोच सोचनी है, क्या तरीका लगाओगे ये सोचना है तो पॉज कर लेना, वरना हम सॉल्यूशंस पे आते हैं। करा क्या ना हमने, पहले तो नंबर ले लिए, ठीक है, तीनों वैल्यूज। अब तुम्हें पता है कि एक से लेके पाँच तक का सम क्या होगा, ये वाला फॉर्मूला पता है ना, हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पढ़े थे। तो टोटल सम जो होता है वो होता है one plus two plus three plus four plus five, अगर एक से लेके पाँच तक, यानी फिफ्टीन जो है वो मैक्सिमम सम है, पंद्रह से ज़्यादा सम हो ही नहीं सकता, ठीक है। ये तो एकदम ही एक्सट्रीम केस हो गया जिसमें सारे ही नंबर चूज करने हैं, ठीक है। और के नंबर मिनिमम सम, अगर तुम्हें सिर्फ मिनिमम सम निकालना है तो मतलब सबसे कम सम क्या हो सकता है, के नंबर्स का। के यहाँ पे तीन वैल्यू दे रखी है तो एक दो तीन, सबसे मिनिमम तीन वैल्यूज को पकड़ लो, उनका सम कर लो, छः आता है, ठीक है। ये मिनिमम छः है, मतलब छः जो है वो मिनिमम है। और मैक्सिमम सम क्या हो सकता है, कितने के नंबर्स का। ये टोटल था, ये टोटल वाला अलग बात है। टोटल हम यूज़ क्यों करेंगे भाई, क्योंकि हमें के ही नंबर चाहिए ना। तो तुम्हें के नंबर चाहिए तो सोचो कि देखो डायरेक्टली नहीं पहुंच सकते हम। अभी तो मैंने तुम्हें बत-, बोलने में आसान लग रहा है कि तीन नंबर ही तो पकड़ने हैं, तुमने शुरू में पहले तीन पकड़े और आ, अब आखिरी तीन पकड़ लो। पाँच जमा चार जमा तीन कितना होता है, बारह। तो बारह तो आ रहा है, मगर तरीका थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि हमें इसको कोड में लिखना है, है ना। तो हमने क्या करा, फर्स्ट ऑफ ऑल टोटल निकाल लिया, मिनिमम सम निकाला, मिनिमम सम, क्योंकि हमें एक से लेके के तक का मिनिमम सम मिल जाएगा। मैक्सिमम सम जो होगा वो टोटल में से माइनस करेंगे हम n minus k into n minus k plus one by two. ये बस फॉर्मूला लगाया मैंने सेम, बस ये समझ लो वैल्यू जो है वो एन माइनस के है। एन माइनस के भाई क्यों, देखो एन हमारा पाँच है और के की वैल्यू तीन है, तो पाँच में से टोटल पाँच है, पाँच में से तीन हमें हटाना है, दो बचे, तो यानी पहले दो को अगर हम हटा दिया जाए तो बाकी तीन का सम आ जाएगा, ठीक है। मुझे तीन नंबर पकड़ने हैं, टोटल पाँच है, तो five minus three is two, तो बाकी यानी एन माइनस के कर दिया, यानी one plus two, one plus two को हमने क्या करा, हटा दिया। तो ये वन प्लस टू करने के लिए यानी हमें कैसे पता चलेगा इसका सम क्या होगा, अभी तो दो ही नंबर है, अगर बहुत सारे नंबर भी हो सकते तो एन माइन एन माइनस के का हम सेम फॉर्मूला लगा देंगे, जो हम n n plus one by two लगाते हैं उसकी जगह एन माइनस के रख देंगे। क्लियर। तो ये हम क्यों कर रहे हैं कि पीछे की लास्ट की थ्री वैल्यूज का सम आ पाए। क्यों चाहते हैं हम, क्योंकि हमें पता है कि अगर इतना नम, ये नंबर जो है वो मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। अगर मैं तुम्हें बोलूं कि तुम्हारे पास पांच नंबर है, उनमें से किसी तीन नंबर का सम तुम्हें मैक्सिमम लाना है, उससे ज़्यादा हो ही ना सके, तो तुम क्या करोगे, एकदम सबसे ज़्यादा बड़ी वैल्यू, तीन वैल्यूज पकड़ोगे, जो कि पाँच है, चार है और तीन है, है ना। पाँच से बड़ा कोई नहीं, जब पाँच को ही तुमने पकड़ लिया तो चार से बड़ा कोई नहीं, चार को ही पकड़ लिया तो तीन से बड़ा कोई नहीं। तो इन तीनों का सम जो है बारह है, यानी कोई भी तीन नंबर का सम बारह से ज़्यादा नहीं हो सकता एक से लेके पाँच के बीच में, मानते हो कि नहीं। और छः से कम भी नहीं हो सकता, छः तो मिनिमम है, है ना, रिपीटिशन नॉट अलाउड। तो इसका मतलब हमें समझाएं, एक से लेके पाँच में अगर एक से लेके तीन तक का सम करेंगे तो छः आएगा, और तीन से पाँच तक का करेंगे तो बारह आएगा। यानी सिग्मा, ये सिग्मा एक्स मतलब है कि टोटल सम, ठीक है, टोटल सम जो है वो छः और बारह के बीच में आएगा। अगर क्वेश्चन में एक्स की वैल्यू हमें बता रखा है कि छः और बारह के बीच में है, तो फिर इसका आंसर येस है, वरना नो है, जाहिर सी बात है।
क्लियर। जैसे पाँच नंबर का सम क्या तीन आ सकता है? नहीं आ सकता भाई, छः से छः आना, छः मिनिमम है, छः से नीचे तो जा ही नहीं सकते, तो नो कह देंगे। क्लियर। तो यही चीज़ हमें लगाई है नीचे कि अगर एक्स की वैल्यू मिनिमम सम से ज़्यादा है, है ना, और smaller than mini maximum equal to maximum sum है, तो इसका आंसर यस है, वरना नो है। तो वैसे लीजिए इन Cacak में सिंपल ये करना था। क्लियर, होप समझ में आया होगा। अब आते हैं yet another Tetris problem, Tetris problem. अच्छा, जिसने खेला है ये गेम तो अच्छी बात है, नहीं खेला है तो एक बार नेट पे सर्च कर लेना, ठीक है। मैं करके दिखा सकता हूँ, टाइम वेस्ट होगा। तुम्हें बस एक चीज़ समझ लो कि तुम्हारे पास, हमने ये फ़ोन में ही बहुत खेले हैं गेम, है ना, तो मैंने बस इसका विजुअलाइजेशन दिया है, बहुत इजी प्रॉब्लम है जो समझने की देरी है। तो देखो तुम्हारे पास टेट्रिस है, इस तरह का दिखता है, है ना। तो क्वेश्चन में तुम्हें दे रखा है कि तुम्हारे पास एक ब्लॉक आएगा टू इंटू वन का, the height of the figure is two block and width of the figure is one block, यानी एक वर्टिकल डब्बा आएगा तुम्हारे पास ऐसा। ये जो पहले दो डब्बे दिख रहे हैं ना, ये मान लो गिरा है, ऊपर से नीचे गिरा है, तो ये जो डब्बा है ये बार बार ऐसा ही डब्बा गिरेगा, तुम वर्टिकल को हॉरिजॉन्टल नहीं बना सकते, ठीक है। और तुम्हें पता है क्या होता है कि जब भी तीन ए मतलब जित यहाँ पे तीन दिख रहे हैं इसलिए मैं बोल रहा हूँ, अगर एक रो हमारी फुल हो जाती है तो हम क्या करते हैं, इन तीनों को एलिमिनेट कर देते हैं, ठीक है। मैं क्वेश्चन समझाता हूँ और आंसर जानने की कोशिश करेंगे। आंसर पूछ रहे हैं क्या ऐसा हो सकता है कि ये डब्बा पूरा खाली हो जाए, एम्प्टी हो जाए, क्या ऐसा पॉसिबल है? तो पहले का आंसर यस है और क्वेश्चन दे रखा है वन वन थ्री, ठीक है। वन वन थ्री यानी वन एक ही डब्बा है, एक ही डब्बा है वन और ये थ्री डब्बे हैं, ठीक है। और ये ऊपर थ्री देने का मतलब ये है कि टोटल कितने कॉलम्स हैं, तो टोटल तीन कॉलम दिख रहे हैं, वन कॉलम, सेकंड कॉलम और थर्ड कॉलम। टोटल तीन कॉलम है, उसमें से पहले कॉलम में वन है, सेकंड कॉलम में भी वन है, थर्ड कॉलम में थ्री डब्बे हैं। और ऊपर से गिरते रहेंगे कैसे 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 शेप के डब्बे, टू इंटू वन शेप के डब्बे, ठीक है। यानी टू ब्लॉक होंगे वो एक के ऊपर एक रखे हुए और वर्टिकल शेप में, जिसकी लेंथ होगी टू, ब्रेथ होगी वन। समझ में आ रहा है, सोच पा रहे हो ये सब? तो चलो पहले का आंसर यस कैसा है मैंने विजुअलाइज करके दिखाया है, इसमें भी यही चीज़ बताई है कि यस कैसे आ रहा है, ठीक है, मगर स्टेप्स करके नहीं दिखाया तो वो हम देख लेते हैं। देखो क्वेश्चन समझे, तीन जो दे रखा है तुम्हें नंबर ऑफ कॉलम दे रखा है, कितने कॉलम है, one column, two column, three column, clear. और one two one one three, one one three already height present है, यानी तुम्हें क्वेश्चन में तुम्हें एक चैलेंज दे रखा है वन हाइट, वन हाइट और थ्री हाइट का, तुम्हें अब आगे सॉल्व करना है, ठीक है। और साथ में तुम्हें अनलिमिटेड नंबर ऑफ ये दे रखे हैं।
ब्लॉक्स, ठीक है, जिसकी हाइट टू है और वेट विड्थ जो है वन है। क्लियर? तो अब तुम इनको जैसे ही डालना शुरू करोगे गेम चालू हो जाएगा। तो मान लो तुमने स्टेप वन करा ऐड टू फर्स्ट कॉलम, पहले कॉलम में तुमने ये दो डब्बे डाल दिए, ये दो डब्बे अभी अभी डाले हैं मैंने, मान के चलो। जैसे ही ये डब्बे डाले ना तुमने, नीचे का क्लियर हो जाएगा। वैसे नीचे का क्लियर पहले ही हो जाता, मगर गेम चालू नहीं हुआ था, ठीक है। ऐसे नहीं कि हवा में तो क्वेश्चन ऐसा देते ही क्यों हो, फिर वो क्वेश्चन में सिर्फ पहले के दो देते, समझ में आ रहा है? मतलब जैसे ही तुमने ये डाला गेम चालू हो गया, गेम की आंख खुली, अरे ये तो हो रखे हैं पहले से, तो क्लियर कर दिया। तो शुरू में हमारे पास वन वन थ्री थे, one one three, one one three थे, अब वो क्या हो गए two zero two, two zero two कैसे हुए समझ में आया? टू जो अभी अभी डाले हमने, नीचे का सारा सफा, सफाया हो गया, तो सेकंड जो हमारा कॉलम है उसमें से गायब हो गया सब कुछ, और टू जो ऑलरेडी प्रेजेंट थे, ठीक है। तो टू जीरो टू कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है। अब मैं क्या करूं बताओ, स्टेप टू कर दूं ऐड टू सेकंड कॉलम। जाहिर सी बात है कि जैसे मैं यहाँ पे अपने अपना एक ब्लॉक डालूंगा टू इंटू वन का, तो दोनों ही क्लियर हो जाएंगे, और जैसे ही दोनों क्लियर हुए हमारा आंसर ही ऐसा आ गया, क्योंकि ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि अब एम्प्टी हो गया है। ठीक है, ये तो था एक्सप्लेनेशन, जो कि बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि तुम्हारे कोड लिखने में हेल्प करेगा, ये तो बस तुम्हें एक, एक बार समझा दिया ना मैंने, तो तुम सोच पाओगे कि क्वेश्चन में करना क्या है, क्वेश्चन का लॉजिक समझ में आएगा। ये चीज़ समझ में आई तुम्हें ज़ीरो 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 कैसे आया और येस क्यों हुआ, क्योंकि ज़ीरो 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 आया इसलिए येस हुआ, ठीक है। एक और एग्जांपल देख लो, ये वाला, that is one one two one. देखो वन वन टू और वन, क्लियर। क्या इस केस में हमें कभी यस आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। खुद ही सोच के देखो, जैसे तुम डब्बा डालोगे ये गायब हो जाएगा, फिर एक डब्बा ऊपर रह जाएगा, मतलब खुद इमेजिन करो, है ना। तो यानी इस क्वेश्चन में डरा डरावनी बात है, मगर बहुत कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। वन वन थ्री, कुछ समझ में आ रहा है? वन वन थ्री सारे ऑड नंबर थे, वन वन टू वन, एक बीच में टू आ गया, दिक्कत दे गया। होप समझ में आ रहा होगा। तो यही था सिंपल क्वेश्चन। कहना चाह रहा था भाई कि मैं वेक्टर लेता हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल, जो जो हमने ये ऑलरेडी हाइट है हमारे पास, है ना, कि हाइट अब ब्लॉक की हाइट ऑलरेडी थी ना हमारे पास, वो हमने इनपुट कर ली, और पॉसिबल को हमने एक बुलियन लिया, ट्रू ले लिया, ठीक है, पॉसिबल है। तो हमने फॉर का लूप चलाया, अगर हमारा A modulus A I modulus two करा वो बराबर नहीं आया ना किसी भी एक के, तो पॉसिबल को हम फॉल्स कर देंगे।
समझ में आया? मतलब अगर तुमने सारे के सारे इवन हाइट के डब्बे रखे हैं तो भी चलेगा। इवन हाइट मतलब ऐसे नहीं कि दो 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 होने चाहिए, दो छः बारह कुछ भी हो सकता है। या अगर ऑड हाइट के रखे जैसे वन वन थ्री मैंने एग्जांपल बताया, तो उन सबका जो है रिमाइंडर वन आ रहा है, है ना, तो उस केस में हम हम बच जाएंगे। अगर किसी भी केस में ऐसा हुआ कि एक भी डब्बा अलग हो गया जिसका रिमाइंडर अलग आ गया तो फॉल्स हो जाएगा। पॉसिबल अगर ट्रू है तो येस है, वरना नो है। था ना सिंपल क्वेश्चन। आखिरी क्वेश्चन और देख लेते हैं और आज का काम खत्म करते हैं। लास्ट क्वेश्चन इज promo. बहुत अच्छा क्वेश्चन, मुझे तो अच्छा लगा क्योंकि ये हमें जोड़ता है रियल लाइफ सिचुएशन से। मान लो तुम वॉलमार्ट में हो और क्या एक तुमने स्कीम चला दी है कि अगर तुम एक्स आइटम बाय करोगे, ठीक है, एक्स आइटम खरीदोगे तो जो उनमें से सबसे सस्ते वाई आइटम होंगे उनको हम तुम्हें फ्री कर देंगे। मतलब तुमने दिया, अगरबत्ती और टेम्पू खरीदा, ठीक है, तीन आइटम खरीदे और हम तुम्हें सब, सबसे सस्ते दो को फ्री कर रहे हैं, तो दिया अगरबत्ती फ्री हो गई, टेम्पू ही के पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है, ऐसा कुछ। जस्ट मैंने रैंडम चीज नाम लिया है, ठीक है, कोई सोच के नहीं आया था मैं। तो एक बार इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देते हैं। हम्म, promo, ठीक है, तो थोड़ा इसको अच्छे से समझते हैं कि हमारे पास एन आइटम है, एक एक चीज़ लिखी हुई है मैंने, टेंशन मतलब तुम अगर तुम्हें क्वेश्चन पढ़ना है पॉज करके, ठीक है, या डिस्क्रिप्शन में तो दे ही रखा है मैंने लिंक, तो पढ़ लो। ये मैं मान के चलता हूँ तुमने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा, या नहीं भी पढ़ा होगा तो तुम्हें देखो कोई दिक्कत लगी नहीं होगी, जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो देख रहे हैं, है ना, क्योंकि मैं सब चीज़ कवर करके चलता हूँ अपने भाषा में। वन से लेके एन तक हमारे पास आइटम है और हर एक आइटम का खुद का प्राइस है, इतना समझ में आया, ठीक है। मान लो तुमने एक्स आइटम से ज़्यादा ये उतने खरीद कर ली, तो जो वाई चीपेस्ट होंगे, चीपेस्ट मतलब जो उनमें से सबसे सस्ते दाम के होंगे, मतलब तुमने टीवी, फ्रिज और एरोप्लेन खरीद लिया तो तुम मान लो कि टीवी फ्री हो गया ऐसा, क्योंकि उन कंपैरिजन में तो वही लोग होंगे ना, वो तीन, तो वाई चीपेस्ट फ्री होंगे, क्लियर। तो इनपुट कुछ इस तरह का आएगा कि तुम्हें एन दे रखा होगा, यानी कितने आइटम है, दस आइटम, चार आइटम कितने हैं, और क्वेरी दे रखी होगी। ये ये सब असल में हम पहले चेक कर रहे हैं कि कहीं हमारी कंपनी का नुकसान ना हो जाए, कि हम भाई ये सब दे तो रहे हैं, तो P one, P two, P three, P N ऐसे करके हमें प्राइस लिख रखा है हर आइटम के। अब क्वेरी क्या बता रही है, क्वेरी बता रही है कि X I Y I, X I बता रही है कि हमने, मैंने अभी बताया तुम्हें कि इतने आइटम हमने खरीदे और कितने फ्री होंगे, कितने चीपेस्ट फ्री होंगे। चीपेस्ट लगाना जरूरी है, ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल देख ले तो मज़ा आ जाएगा। पाँच आइटम है, ठीक है, और हर आइटम का अलग अलग दाम है। एक किसी का दाम तीन पाँच है, तीन है, एक है, पाँच है, दो है। क्लियर? तो इनका अलग अलग दाम है। इससे एक चीज़ तो समझ में आ गई कि चीज़ें हमें सॉर्टेड तो मिलेंगी नहीं, साथ में रिपीटिशन भी होगी। क्लियर? सेकंड है कि तीन क्वेरीज हैं हमारे पास। देखो एन के बाद क्यू दे रखा है ना इनपुट में। अच्छा, कुछ लोग वाइब नहीं कर पा रहे तो एक बार यहाँ देख लो, एन एन दे रखा है और कुछ यहाँ पे क्यू दे रखा है और यहाँ पे हर एक का दाम दे रखा है। उसके बाद तीन क्वेरीज दे रखी है। क्लियर? आउटपुट आठ पाँच छः आ रहा है। कैसे आया मैं बताता हूँ। इतना समझ में आया कि हमें अलग अलग आइटम के दाम दे रखे हैं। क्वेरी वन जो है बता रही है थ्री, एक्स की वैल्यू थ्री और वाई की वैल्यू टू, यानी तीन खरीदोगे तो दो फ्री हैं। कौन से फ्री? चीपेस्ट वन, ये चीज़ का ध्यान रखना। तो मैंने तीन खरीदे तो मैं तो भाई क्या करूँगा, बहुत वैसा लालची इंसान हूँ, तो मैं सबसे महंगी महंगे सामान तीन खरीदूंगा। ठीक है, मैं नहीं हूँ ये ऐसा, ये सिस्टम बनाया गया है चेक करने के लिए कि अगर किसी ने मैक्सिमम सामान खरीदा तो कितने का नुकसान होगा हमें। ठीक है, क्वेश्चन आज आता हूँ उस पर। ठीक है, पहले मैक्सिमम फाइव फाइव थ्री है और फ्री हो जाएंगे कौन से, फाइव और थ्री। ठीक है, क्योंकि यही मिनिमम है। तो फ्री जो है आठ, तो आठ रुपये का सामान फ्री में मिला। क्वेश्चन को अगर तुम ध्यान से समझोगे तो क्वेश्चन कह रहे हैं the maximum total value of the item receive for free in one purchase. One purchase मतलब यही है थ्री और टू। ठीक है, तुमने तीन आइटम खरीदे और दो चीपेस्ट फ्री हो गए, तो कितने maximum total value of item receive for free, मतलब आठ रुपये का सामान तुम्हें फ्री में मिल गया। क्या मैं इसको अपनी शुद्ध भाषा, अपनी भाषा में बताऊं तो आठ आठ रुपये का सामान जो है वो नुकसान कर गया भाई, मतलब कंपनी का नुकसान हो गया आठ रुपये का, ऐसा समझ लो। क्योंकि कस्टमर ने तो सिर्फ पाँच रुपये का सामान के पैसे दिए हैं। देखो इस बंदे ने पाँच रुपये का पाँच रुपये का सामान खरीदा था, पाँच रुपये के दो साबुन खरीदे थे और तीन रुपये का कुछ भी मान लो, ठीक है, ब्रश खरीदा था एक। तो क्या हुआ, उसने सिर्फ पाँच रुपये दिए कस्टमर ने, क्योंकि पीछे के दो फ्री हो गए, तो यानी आठ रुपये का नुकसान हो गया कंपनी का। क्लियर? अगली क्वेरी देखो, बंदे ने एक चीज़ खरीदी और वही चीज़ फ्री निकल गई, तो नुकसान कितने का हुआ, डब्बा जो बनाया वो नुकसान का है। या ऐसे बोल लो कि ग्राहक को कितने का फायदा हुआ है ना, पाँच रुपये का ग्राहक को फायदा हुआ या कंपनी को नुकसान हुआ। तीसरी क्वेरी देखो, पांच चीज़ें खरीदी उसमें से तीन चीज़ें फ्री है। पांच मतलब टोटल ही हमारे पास पांच आइटम थे तो पांचों खरीद लिए, यानी सिग्मा, सिग्मा लगाना मतलब सबका सम, सब सबका सम सोलह आता है। तीन फ्री है यानी सबसे छोटे वाले, यानी one two three that is six, तो सिक्स इज द आंसर. तो ठीक है, हमें समझ में आ गया आउटपुट क्या आना चाहिए, ये भी समझ में आ गया। अब जरा हम कोड देख लेते हैं एक बार, आखिरी कोड है।
हम्म Promo इनपुट कर दिया, एन और क्वेरी, कितने आइटम है कितनी क्वेरी है, ठीक है। Long long int A N और बी एन। क्यों बनाया ये दो, अभी समझ में आएगा। दो एरे बनाए हमने, ये प्रीफिक्स सम लग रहा है। प्रीफिक्स सम जिसने नहीं पता है, मैंने 800 रेटिंग में भी काफ़ी क्वेश्चन करवाए हैं उसके। फॉर का लूप चलाया, सारी वैल्यू हमने इनपुट कर दी एरे ए के अंदर, क्लियर। एरे ए को सॉर्ट कर दिया। अच्छा ये ग्रेटर क्यों लगाते हैं तुम्हें पता हो, कुछ लोगों को पता है कुछ को नहीं। ये ग्रेटर लगाते हैं क्योंकि तुम्हें पता है कि हमें आइटम जो चाहिए वो किस ऑर्डर में चाहिए, five five three two one order. मतलब ऐसा है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर, डिक्रीजिंग भी नहीं बोलेंगे इसको, नॉन इंक्रीजिंग बोलेंगे, है ना। तो हमें ऐसा चाहिए जैसे हम अगर हम सॉर्टिंग करते हैं तो one two three five five होता है, मगर हम इसको क्या कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा वैल्यू ऊपर सामने आएगी, पहले आएगी, ठीक है। उल्टा भी कर सकते हैं मगर कॉम्प्लेक्स हो जाएगा कोड लिखना, थोड़ा दिमाग लगाना ज़्यादा पड़ेगा। हमने फॉर का लूप चलाया और यहाँ क्या कर रहे हैं, प्रीफिक्स सम कर रहे हैं, यानी बी आई की जो पहले वैल्यू है उसमें ऐड कर रहे हैं ए आई की वैल्यू को, और बी आई की वैल्यू क्या क्या होती जा रही है कि याद है क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हम पढ़े थे क्लास ग्यारहवीं में दसवीं में स्टैटिस्टिक्स में। तो यहाँ देखो पाँच का पाँच लिखा, फिर पाँच में पाँच जुड़ा दस, फिर दस में तीन जुड़ा तेरह, तेरह में दो जुड़ा पंद्रह, ऐसे भी कह सकते हो। पाँच है, पाँच का पाँच लिखा, पाँच में पाँच जुड़ा दस, दस में तीन जुड़ा तेरह, तेरह में दो जुड़ा पंद्रह, पंद्रह में एक जुड़ा सोलह। तो हमने बी नाम का एरे ऐसे बना लिया, क्लियर। फिर हमने चेक करा, हमने एक्स और वाई लिए क्योंकि क्वेरी हमारे पास जब तक क्वेरी चलेगी तब तक हमें इनपुट लेना है, और वाई की वैल्यू मैंने एक्स माइनस वाई कर दी और आउटपुट कर दिया B X minus B Y. ये देखने में कितना सिंपल लग रहा है, मगर ये दिमाग आया कहाँ से, ये दिमाग आया कहाँ से भाई, देखो यहाँ से आया। कोड की वर्किंग देखो, ए हमारे पास five five three two one यानी नॉन इंक्रीजिंग ऑर्डर है, और बी की वैल्यू हमने क्या करा, प्रीफिक्स हम निकाल दिया, ठीक है। एक्स हमारे पास तीन है, वाई हमारे पास दो है, पहला केस ये था। तो कोड के अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, हम वाई को क्या कर रहे हैं, वाई को कर रहे हैं एक्स माइनस वाई और फिर B X minus B Y कर दे रहे हैं, ये कर रहे हैं ना। तो हमने यही करा, वाई को हमने एक्स माइनस वाई करा, यानी तीन माइनस दो होता है एक, और आउटपुट आ गया हमारा क्या, B X minus B Y. B X यानी थर्ड, तीसरे पोजीशन पे क्या है, थर्टीन है, ठीक है, माइनस बी वाई, और पहले पोजीशन पे क्या है, फाइव है। अच्छा अगर तुमने ध्यान से कोड नहीं देखा है तो देख लो, वन से शुरू कर रहे हैं तो यहाँ जीरो से इंडेक्सिंग नहीं हो रही, ठीक है। बहुत से डाउट आ रहे होंगे अभी तुम्हें, मैं आता हूँ उन डाउटों पे, पहले मैं सोच रहा हूँ एक ओवरव्यू दे दूँ कोड कर क्या रहा है, ठीक है। थर्टीन माइनस फाइव होता है एट, तो हमारे एट आ गया। एक्चुअल में भी ये आंसर है। नीचे वाला भी देख लो, वाई की वैल्यू हमने क्या करा, वन माइनस वन, क्योंकि एक्स भी वन था वाई भी वन था, जीरो हो गया, आउटपुट फाइव माइनस जीरो आया फाइव। अरे वाह, आंसर तो सही आ रहा है, मगर कैसे हो क्या रहा है असल में कि इसको थोड़ा ध्यान से समझोगे कि तीन आइटम हमने एक्चुअल प्राइस तेरह रुपये देना चाहिए था तीन आइटम का, मानते हो कि नहीं? तीन आइटम का प्राइस तेरह रुपये है, एक आइटम का प्राइस पाँच रुपये है, दो आइटम का प्राइस दस रुपये है, तीन आइटम का प्राइस तेरह रुपये है मैक्सिमम। क्लियर? क्योंकि हम मैक्सिमम ही ले रहे हैं बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट ही हम मैक्सिमम ले रहे हैं, ठीक है। बट टू आर फ्री, दो फ्री है, तो ओनली पेड फॉर वन। समझे इसका मतलब कि दो जब फ्री हैं, वाई की वैल्यू पूछ रहे बता रहा था कितने फ्री हैं, दो फ्री हैं, इसका मतलब हमें दाम असल में कितने का देना पड़ा, सिर्फ एक का, इसलिए हमने थ्री माइनस टू करा। हमें दाम असल में कितने का देना पड़ा, जीरो का, इसलिए हमने यहाँ पे वन माइनस वन करा। तो बात समझ में आई हमने क्यों करा ऐसा, ये वाई की वैल्यू हमने चेंज क्यों करी, क्योंकि वाई बता रहा था कितने फ्री हैं। मुझे फ्री से मतलब है वैसे, मगर जब मेरे पास टोटल पता है मुझे कि टोटल कितना आइटम का पैसा आ जा रहा है, तीन आइटम का तेरह रुपये है, तो मैं अगर माइनस कर दूंगा कि कितने रुपए हमें फ्री में मिल गए, तो हमें उस तरह से कंपनी का लॉस पता चल जाएगा, है ना। तो लॉस ऑफ कंपनी क्या हो गया, पन-, तेरह माइनस पाँच। होप क्लियर हुआ होगा, एक बार अच्छे से देख लो, पॉज कर लो, जो ना है उसको दोबारा सुन लेना, ठीक है। सिंपल हमने यही करा कि जितने आइटम की कॉस्ट हमें देनी चाहिए थी उतनी ही दी। तेरह रुपए का सामान है, ब्लर हो गया है तो, हाँ अब ठीक दिख रहा है। तेरह रुपए का एक्चुअल का सामान है, हमने दो आइटम फ्री कर दिए, यानी पाँच, पाँच रुपए ही दिए। समझ में आ रहा है? मतलब अगर तुम एक आइटम खरीदते तो पाँच रुपए देते, ये प्रीफिक्स सम का फायदा देख रहे हो भाई साहब, एक आइटम खरीदोगे तो पाँच रुपये, दो आइटम दस रुपये और तीन आइटम तेरह रुपये ना। तो तेरह रुपये का सामान खरीदा तुमने और दो फ्री कर दिए, इसका मतलब पाँच रुपये ही दिए, फायदा कितने का हुआ, आठ का। तो यही हमने यहाँ पे करा है। क्लियर होती है बात? अब तुम्हारे मन में कुछ डाउट आ रहे होंगे, ठीक है। पहला डाउट ये है जो मेरे मन में भी आया कि भाई क्या ये लेना सेफ रहेगा, क्योंकि देखो तुम I one से शुरू कर रहे हो, बी आई माइनस वन कर रहे हो, ठीक है। तो वैसे अगर इसको रन करके देखोगे तो डर जाओगे तुम, मगर मैंने तुम्हारे, अ, डर का हेल्प करने की कोशिश की है। असल में बी जीरो में गार्बेज वैल्यू स्टोर होगी, क्वेश्चन में नहीं दे रखा होगा तो, है ना। मगर मुझे चाहिए डिफरेंस, तो डिफरेंस से मैटर नहीं करता। अभी देखने में कितना अच्छा लग रहा है, जो समझाया वही हुआ, पाँच दस तेरह पंद्रह सोलह, है ना, पाँच ही आंसर आया, एक एक का पाँच ही आंसर आया। ये अगर तीन दो लोगे, अगर कोड सही, अ, मतलब नेट चल रहा होगा तो भाई आंसर तुरंत आ जाएगा। हाँ देखो आठ ही आंसर आया, आठ आ रहा था ना, तेरह में से पाँच गए आठ, कोड सही चल रहा है। इसको जरा मैंने ये चीज़ डाल के तुम्हें दिखाने की कोशिश की है कि गार्बेज वैल्यू हो या ना हो फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। देखो ऐसी वैल्यूज आ रही है, मैटर करता है क्योंकि सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, अगर वैल्यू इंक्रीमेंट हो रही है तो दोनों की हो रही है ना, तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो कभी कभी होता क्या है कि हम सोच के कुछ और चलते होता कुछ और है, मगर अल्टीमेटली आंसर आ रहा होता है। तो ऐसे केसेस होते हैं कि अगर हमें आंसर से मतलब है और बैक में क्या चल रहा है कोई दिक्कत नहीं है तो अच्छी बात है, वरना हम किसी की वैल्यू को ज़ीरो सेट कर सकते हैं, ठीक है। मेम सेट वाला भी बताया हुआ मैंने तुम्हें, जिसमें हम मेम सेट जो भी बोलता है सारे एरे के एलिमेंट्स को जीरो ही स्टोर कर देते हैं शुरू में, तो वो भी पॉसिबल है, क्लियर। तो ये थे हमारे आज के Problems और इनका कोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज हमारी 55 Problems हो गई। एक्चुअल में तो हमारी सिक्सटीन्थ वीडियो है, तो हिसाब लगा लो सिक्सटीन फाइव से कितने होते हैं, इतनी Problems हमारी हो गई हैं और हम नेक्स्ट वीडियो में आगे करेंगे।